दोस्तों, IMD ने चेतावनी दी है कि बंगाल की खाड़ी के ऊपर बनने वाला चक्रवात मोचा शुक्रवार यानी 12 मई तक एक बहुत ही गंभीर तूफान में बदल सकता है। इस दौरान हवा की गति 130 किलोमीटर प्रति घंटे तक पहुंच सकती है। मौसम विभाग का कहना है कि इस सप्ताह कभी भी ये तूफान पश्चिम बंगाल और उड़ीसा के तट से टकरा सकता है। IMD ने पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश सहित कई राज्यों में अगले चार दिनों तक भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। बंगाल की खाड़ी के दक्षिण पूर्व में शनिवार को चक्रवाती सर्कुलेशन की स्थिति बनने को मौसम वैज्ञानिक इस सप्ताह क्षेत्र में चक्रवाती तूफान आने की आशंका तेज होने के रूप में देख रहे हैं। IMD के महानिदेशक मृत्युंजय महापात्र ने बताया कि चक्रवाती तूफान 12 मई तक धीरे धीरे बढ़ेगा और तीव्र होता रहेगा। ये तूफान बंगाल की खाड़ी के मध्य भाग की ओर बढ़ेगा और 12 मई की सुबह तक ये बंगाल की पूर्व मध्य खाड़ी के मध्य भाग के ऊपर होगा। उन्होंने कहा कि हम उम्मीद कर रहे हैं कि ये बंगाल की मध्य खाड़ी के ऊपर एक बहुत ही भयंकर चक्रवाती तूफान बन जाएगा और 12 मई से ये अपना रास्ता बदल लेगा। इसके बाद इसके बांग्लादेश और म्यांमार तट की ओर बढ़ने की उम्मीद है। मौसम विभाग ने अगले चार दिनों तक देश के कई राज्यों में भारी बारिश की आशंका जताई है। मौसम विभाग ने चेतावनी दी है कि मोचा के कारण 12 मई से 13 मई तक आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और बंगाल में मूसलाधार बारिश होगी। विभाग के मुताबिक आंध्र प्रदेश, बिहार, पंजाब, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, केरल, कर्नाटक के दक्षिण भाग, तमिलनाडु, पांडिचेरी, कराईकल, असम, अरुणाचल प्रदेश और मेघालय के कई इलाकों में भारी बारिश होगी। वहीं 12 और 13 मई को अरुणाचल प्रदेश और उत्तराखंड में ओलावृष्टि की आशंका है।